bo Dallas आज अपने कैरेक्टर में अपीयर हुए मंडे नाइट रॉ के ऊपर और ऐसा लगता है कि Wyatt Sicks एक नई अल्फा अकेडमी के सामने जाने वाली है समर स्लैम में। Rhea Ripley और डोमिनिक के बीच में क्या फाइनली जो है वो चीजें क्लियर हो चुके हैं, क्या इकट्ठे वापस आ चुके हैं और Drew McIntyre की सस्पेंशन आखिर आगे बढ़ी या फिर घटी, क्या वो मैच सीएम पंक के साथ ऑफिशियल हुआ या फिर नहीं, ये और बहुत कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। गाइस मैं हूं आयुष, आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज के इस मंडे नाइट रॉ के रिव्यू में। और इतना कुछ हुआ है इस शो में आज कि मैं बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट करने वाला और सीधा घुस जाता हूं कि क्या हुआ है, because इतनी सारी बातें करने के लिए। Rhea Ripley शो को स्टार्ट करती हैं और वो आती हैं सबसे पहले और बोलती हैं मामी is home. और वो तीन महीने तक गायब थी WWE से सिर्फ Liv Morgan की वजह से, क्योंकि Liv Morgan ने बोला था वो सब कुछ Rhea Ripley का छीन लेंगी और वो डोमिनिक मिस्टीरियो की यहाँ पे बात नहीं कर रही, वो पहले बात करना चाहती है अपने टाइटल के बारे में, because Dominic के साथ वो बाद में डील करेंगी। और यहाँ पे वो बात करते हैं किस तरीके से उनका टाइटल जो है वो कभी हारी नहीं थी और वो उसको वापस लेके रहेंगी। तो वो कॉल आउट करते हैं यहाँ पे Liv Morgan को, लेकिन डोमिनिक आ जाते हैं बाहर और उनके हाथ में यहाँ पे एक ब्लैक कलर का रोज भी था। तो Rhea Ripley को ऑब्वियसली मनाने आए थे और वो बोल रहे होते हैं कि चीज़ें वैसी नहीं थी जैसा कि तुम सोच रही हो, लेकिन Liv Morgan अपीयर होती है यहाँ पे बड़ी स्क्रीन पे और वो सबसे पहले सॉरी बोलते हैं कि मेरी अगर तुम्हें आवाज़ थोड़ी गलत लग रही है, ख़राब लग रही है, तो उसके लिए आई अपोलोजाइज, क्योंकि मैक्सिको में मैं भाई बहुत टाइम स्पेंड करके आई हूँ इस वीकेंड में और मैं मानी जाती हूँ ज़्यादा चिल्लाने के लिए, चीखने के लिए, तो शायद उस वजह से हो गया। भाई समझने वाले समझ जाएंगे। डोमिनिक मैक्सिको, Liv Morgan चिल्ला रही हैं, what the hell is going on, we don't know. और वो बोलती है यहाँ पे Rhea Ripley को कि मुझे पता नहीं था, पहले समझ नहीं आता था कि रिया को आखिर क्या डोमिनिक में पसंद आता है, लेकिन डोमिनिक के साथ टाइम स्पेंड करने के बाद, डोमिनिक को किस करने के बाद समझ आया आखिर Liv Morgan को कि डोमिनिक क्या चीज़ है। वो कहती हैं भले मामी is home, Liv is now finally on top. और इसी बात पे Liv Morgan को Rhea Ripley यहाँ पे चैलेंज कर देती हैं समर स्लैम के लिए और कहती हैं कि मैं तुम्हारा रिवेंज टूर जल्दी खत्म कर दूंगी। और Liv Morgan बोलते हैं कि देखो भाई मैं पहले जैसी Liv Morgan नहीं रही रिया जो तुम सोच रही थी, और मुझे पता था कि मेरे लिए एंड गेम यही होने वाली है, तो मैं यहाँ पे बेसिकली डोमिनिक को हेल्प करा रे मिस्टीरियो को हराने के लिए जो कभी तुम नहीं कर पाई, और इसी तरीके से तुम्हें भी समर स्लैम में हराऊंगी। और Rhea Ripley का जो चैलेंज है यहाँ पे Liv Morgan एक्सेप्ट कर लेती हैं। और उसके बाद रिया माइक में बोलती हैं कि देखो भाई लिव, मुझे पता है अभी तुम स्क्रीन से गायब हो गई, लेकिन तब भी सुन रही हो, समर स्लैम में ना ही मैं तुम्हारा रिवेंज टूर खत्म करूंगी, ना ही तुम्हारी टाइटल रेन खत्म करूंगी, बल्कि तुम्हारा करियर भी खत्म कर दूंगी। और डोमिनिक यहाँ पे रिया को पूरे समय मनाने की कोशिश कर रहे थे, उनको फूल भी दिया जो कि फेंक देते हैं वो। उसके बाद बैक स्टेज जब वो चल के जाते हैं तो Rhea Ripley देखते हैं कि कैसे जजमेंट डे का लॉकर रूम सजा हुआ है, वहां पे फूल पड़े हैं Rhea Ripley के लिए। और Damian Priest आते हैं बाहर, Rhea Ripley दरवाजा बंद कर देती हैं डोमिनिक के मुंह पे और Damian Priest पूछते हैं क्या सब कुछ ठीक चल रहा है, डोमिनिक कहते हैं बिल्कुल भी नहीं। और Rhea Ripley बाहर आती हैं वापस और सारे फूल डोमिनिक के मुंह पे मारती हैं। तो क्लियरली इस पॉइंट तक वो खुश नहीं थी डोमिनिक से, क्या ये चीज बदली या फिर नहीं, आज इस शो में उसके बारे में हम बात करेंगे। इसके बाद Sheamus का मैच हुआ Bronson Reed के साथ, जो कि एक अच्छा मैच था, डिसेंट मैच, लेकिन Sheamus यहाँ पे जीत जाते हैं, ब्रोक किक भी नहीं।
उन्होंने मुंह पे एक नी मारी ब्रॉन्सन के और यहाँ पे वो जीत गए। मैच के बाद Pete Dunne सेव करने के लिए आते हैं, पहले Sheamus को ऐसा लगता है उन्होंने बचाया, लेकिन उसके बाद Sheamus को ही अटैक कर दिया, जो कि Bronson Reed को यहाँ पे एक एडवांटेज देता है और वो सुनामी भी लगा देते हैं Sheamus के ऊपर। तो Pete Dunne को कोई लेना देना नहीं है और Sheamus से कुछ पुरानी ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से वो गुस्सा है Sheamus के साथ। Sheamus को एक नई थीम दी गई, आज उनका सॉन्ग चेंज कर दिया गया है। I don't know क्या इसकी जरूरत थी या फिर नहीं, लेकिन कुछ इतना भी मेरा उस पर ओपिनियन बना नहीं है। सिमिलर ही था बट चेंज भी है भाई, नया उनको थीम सॉन्ग दिया गया। इसके बाद दोबारा बैक स्टेज जजमेंट डे की आज बहुत सारी सेगमेंट्स हमें देखने को मिली। Rhea Ripley खड़ी होती है यहाँ पे और वो बात कर रही होती है कि किस तरीके से Damian Priest जो है वो चैंपियन है, उन्होंने सब कुछ अच्छा करा और वो रिस्पेक्ट करते हैं अभी भी एक दूसरे की। वो पूछते हैं डेमियन क्या तुम्हें हेल्प चाहिए, डेमियन कहते हैं भाई सब कुछ ठीक चल रहा है। और behind the scenes back stage में कार्लिटो, जेडी मैकडोना और फिन बैलर टू के ट्वेंटी फोर खेल रहे हैं और डोमिनिक यहाँ पे दोबारा अपीयर होते हैं और वो बोलते हैं Rhea Ripley को कि एक हफ्ते से मैं तुम्हें रीच आउट करने की कोशिश कर रहा था। तो रिया कहती है रियली एक हफ्ते से, पिछले तीन महीने का क्या, जब मैं इंजर्ड थी और मैं यहाँ पे थी नहीं, तब तो तुमने मुझसे एक बार भी बात करने की ढंग से कोशिश नहीं करी। और वो यहाँ से गुस्से में चली जाती हैं। धीरे धीरे प्रोग्रेस हुआ, तो एक बारी मैं सब मैं भी नहीं बताऊंगा, आराम से चिल करो भाई, एंजॉय करो इस रिव्यू को। इसके बाद सैमी ज़ेन बैकस्टेज इलिया ड्रैगनॉफ को एक्सप्लेन करते हैं कि मैंने तुम्हें आज एक इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप मैच इस वजह से दिया है because तुम्हें लड़ते हुए जब मैं देखता हूं तो मुझे खुद तुम्हारे में दिखाई देता है, जैसे मैं लड़ता हूं, जैसे मेरा चेहरा लाल हो जाता है, मेरे बाल खराब हो जाते हैं, क्योंकि उससे पता लगता है कि हम सब कुछ दे रहे हैं उस मैच के लिए और मुझे लगता है कहीं ना कहीं तुम एक अपॉर्चुनिटी डिजर्व करते हो फॉर द चैंपियनशिप और आज तुम अपना बेस्ट लेके आना इस मैच में। और ड्रैगनॉफ इस बात से काफी खुश हुए। इसके बाद बैकस्टेज Zelina Vega की इंटरव्यू हो रही थी, जहां पे उन्होंने बोला कि भाई जैसे ही Liv Morgan और Rhea Ripley का मामला सॉर्ट आउट हो जाएगा, मैं फर्स्ट इन लाइन हूं फॉर द वुमेन्स चैंपियनशिप, क्योंकि अगर डोमिनिक नहीं होता तो शायद ये टाइटल मैं ऑलरेडी जीत चुकी होती। और यहाँ Sonya Deville, Shayna Baszler, Zoey Stark आ जाते हैं और उनका मजाक बनाती है यहाँ पे Zelina Vega. और जो भी सोनिया ने बात बोली, ज़ेलिना कहते हैं कि तुम्हारे फोरहेड के आगे मैं देख नहीं पा रही हूँ, अपना फोरहेड संभालो पहले तुम। और वो चैलेंज कर देते हैं यहाँ पे बेसिकली Sonya Deville को एक मैच के लिए, जो कि देखने को मिला बहुत ही क्विक मैच था और जितनी ज्यादा फोरहेड की बेइज्जती करी उतनी ही ज्यादा जल्दी जो है Sonya Deville ने मैच भी हरा दिया Zelina Vega को, क्योंकि Shayna Baszler यहाँ पे रेफरी डिस्ट्रैक्टेड था, अटैक करते हैं Zelina Vega को and Sonya has won this match. और मैच के बाद Kayden Carter, Katana Chance और लायरा वैल्केरिया सेव करते हैं, यहाँ पे बचा लेते हैं आके वो Zelina Vega को। इसके बाद एक बार फिर से डोमिनिक होते हैं बैकस्टेज Damian Priest के साथ और वो पूछते हैं भाई आखिर तुमने मुझे वार्निंग क्यों नहीं दी डेमियन, लास्ट वीक की Rhea Ripley आने वाली हैं। और डेमियन कहते हैं भाई मैं तो तेरे को हफ्तों से वार्न कर रहा हूं कि ये चीज खत्म कर दे Liv Morgan के साथ, तू कौन सा मान रहा था। और यहाँ पे और कोई नहीं बल्कि जे ऊसो आ जाते हैं और वो पूछते हैं डेमियन से आके क्या Rhea Ripley अभी सिंगल टू मिंगल है। और उसके बाद वो कहते हैं भाई Damian Priest भी इस आइडिया को रिजेक्ट नहीं करते, वो ऐसे नहीं बोलते नहीं भाई गुस्से में, वो कहते हैं मे भी तुम ट्राई कर सकते हो। और डोमिनिक इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं थे, तो जे ऊसो कहते हैं डोमिनिक को अगर तुम Rhea Ripley से बोलो then tell her that I said hi.
यीट। और इसके बाद डेमियन और आग लगाते हैं डोमिनिक के अंदर और कहते हैं भैया अगर तेरे को इतनी प्रॉब्लम है जे उसो से कि कैसे वो रिया के बारे में सब बोल के चला गया तेरे मुंह के ऊपर, तो जा Adam Pearce के पास और कुछ कर, और कर कुछ। तो बेसिकली जे उसो ने एम्बेरस कर दिया यहाँ पे डोमिनिक को, जिसके बाद वो भाग के जाते हैं Adam Pearce के पास और अपना मैच बुक करा लेते हैं जे उसो के अगेंस्ट। इसके बाद एक और बैक स्टेज सेगमेंट देखने को मिली जा रही है। इस बार बात कर रही थी फिन बैलर और जेडी मैकडोना से, और फिन बैलर यहाँ पे बोलते हैं कि देखो भाई मुझे पता है कि Liv Morgan ने हमारी मदद करी थी, लेकिन Rhea Ripley को उस बात से प्रॉब्लम नहीं थी। वो कहती हैं कि अगर जजमेंट डे में टैग टीम टाइटल्स वापस आ गए मैं उतने में ही खुश हूँ, अब समय आ गया है कि मैं भी अपना टाइटल वापस लेके आऊँ। और डोमिनिक दोबारा यहाँ पे बीच में आ जाते हैं और बोलते हैं देखो भाई जे उसो ने ऐसा ऐसा किया तो मैंने उसके अगेंस्ट मैच बुक कराया है और मैं उससे बदला लेकर आऊंगा। तो रिया कहते हैं क्या तेरा दिमाग खराब हो गया है, इस पॉइंट पे तू जे उसो से क्यों लड़ाई कर रहा है भाई। और यहाँ पे फिर डोमिनिक कहते हैं भाई अगर तुम चाहती हो तो मैं मैच कैंसिल करा दूं। तो रिया कहते हैं तू क्या भाई एक कावर्ड है। तो डोमिनिक कहते हैं कि भाई देखो मैं तो सिर्फ ये प्रूव करना चाहता हूँ जे उसो को हरा के कि मामी बिलोंग्स टू मी। और Rhea Ripley ऐसे देखते हैं कि व्हाट, क्या बोला तूने। वो कहते हैं भाई मैं ऐसे नहीं बोलना चाह रहा था जैसे तुम समझ गए, मामी डजेंट बिलोंग टू एनीबडी। और उसके बाद बीच में कार्लिटो आते हैं जब Rhea Ripley चली जाती हैं और बोलते हैं दैट्स नॉट कूल. और एक कॉमेडी जो थी कार्लिटो की पूरे समय चलती रहती है भाई, जो कि अलग ही ट्विस्ट डालती है इस पूरी स्टोरी लाइन के ऊपर। इसके बाद बैक से Chad Gable Adam Pearce के पास थे और वो जाके बोलता है कि भाई मेरी मदद करो। Adam Pearce मना कर देते हैं दोबारा से। वो बोलते हैं कि मैं bo Dallas को आज कॉल आउट करने वाला हूं और पूरी दुनिया को चैड गेबल ये बताते हुए फिर रहे थे आज कि bo Dallas जो है वही अंकल हाउडी हैं। इसके बाद Adam Pearce डायरेक्टली वहीं खड़े थे, Bron Breakker आ जाते हैं और वो बोलते हैं कि तुमने इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का मैच क्यों बना दिया। और Adam Pearce कहते हैं भाई सैमी जेन ने वो चीज मांगी तो मैंने दे दी। और Bron Breakker कहते हैं मैं ये मैच होने नहीं दूंगा, मैं दोनों को डिस्ट्रॉय कर दूंगा। Adam Pearce कहते हैं ऐसा क्या, तेरे को एक काम करता हूँ अरीना से बाहर निकालता हूँ, सिक्योरिटी को यहाँ पे बोलता हूँ बिकॉज एक ऑलरेडी हॉट है Drew McIntyre के नाम का बैठा हुआ है सस्पेंडेड, तुझे मैं सस्पेंड नहीं करना चाहता, यहाँ से निकल। तो यहाँ पे Bron Breakker को निकाल दिया जाता है बिल्डिंग के बाहर। इसके बाद एक कमाल का फेस टू फेस सेगमेंट देखने को मिला between Damian Priest and Gunther. और मुझे उम्मीद नहीं थी कि WWE आज इतना ज्यादा हीट इस मैच के अंदर क्रिएट कर देगी, जिसकी बहुत ही ज्यादा जरूरत भी थी। तो बहुत ही कमाल का काम किया है यहाँ पे WWE ने। और एक पहले वीडियो पैकेज देखने को मिलता है गुंथर की तरफ से, जहां पे वो बात कर रहे हैं कि कैसे जबकि WWE उनकी ड्रीम नहीं थी, लेकिन जब वो WWE में आए हैं तो उसके बाद उनसे बेटर भी कोई इस चीज के अंदर नहीं है। तो इसी के बेस के ऊपर है पूरे फेस टू फेस का जो प्रोमो सुनने को मिला वो यहाँ पे देखने को मिला गाइज। और इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, असली अखाड़ा on Spotify, link is in the description, आप जाके सुन सकते हैं। इस मैच के बारे में डिटेल्ड बात हमने करी है तो आपको जरूर वहां पे कुछ एक्स्ट्रा जानने को मिलेगा। तो Damian Priest आगे यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले कि stand everyone rise for El Campeon, और वो बाहर बुला लेते हैं गुंथर को। और गुंथर कहते हैं कि डेमियन देखो सीधी सी बात है, जब से मैं गायब था ना तो तुमने इस चैंपियनशिप में कोई प्रेस्टीज ऐड करी है ना कुछ कंट्रीब्यूट करा है। और वो कहते हैं कि देखो मैं एक सिंपल सी बात कह रहा हूं कि हम दोनों जो है वो सेम क्लॉथ से सेम फैब्रिक से नहीं बने हैं, तो बेसिकली मैं तुम्हारे कंधों से जो है वो बाहर हटा देता हूं, बोझ हटा देता हूं, तुम अपना टाइटल मुझे दे दो।
और Damian Priest कहते हैं कि भाई तुम्हें कैसा ऐसा लग रहा है गुंथर कि ये तेरा ही टाइटल है। वो कहते हैं काश आज समर स्लैम होती ताकि ये जो हंस रहा है तू, ये मैं मुक्का मार के तेरी जो स्माइल है पहले तो बंद कराता। और वो कहते हैं मैं समझ गया गुंथर कि ये तेरी ड्रीम नहीं थी WWE में आना और तुझे सब कुछ मिल गया था, तेरे हाथों में दिया गया था जब तू यूरोप में रहता था, जबकि उस समय पे मैं यहाँ पे स्ट्रीट्स पे अपनी जिंदगी के लिए, अपने सर्वाइवल के लिए लड़ रहा था। तो ऐसा तो तू कुछ बोल मत कि मैंने चैंपियनशिप के लिए कुछ करा नहीं है, because ये वो चैंपियनशिप है जो मैंने अर्न करी है, ये चैंपियनशिप मैं डिजर्व भी करता हूँ। और गुंथर कहते हैं कि भाई देख मैं क्या करूं, मेरी क्या गलती है, स्ट्रीट पे रहना हर किसी की चॉइस होती है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता है, तेरे पेरेंट्स की फॉल्ट है जिसने तेरे को कुछ प्रोवाइड नहीं करा। मेरे पेरेंट्स ने तो मुझे सब कुछ दिया, मुझे एक बहुत बढ़िया लाइफ दी और उस टाइम पे WWE ने बहुत पहले ही रिकॉग्नाइज कर लिया था मेरा टैलेंट क्या है और मुझे बेग कर रहे थे कि उनके साथ मैं एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करूं, because वो नहीं चाहते थे कि Damian Priest जैसे लोग इस कंपनी में चैंपियन बने। और वो कहते हैं कि अब इसी वजह से मेरे पे रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है कि इस टाइटल की भी प्रेस्टीज मुझे रिस्टोर करनी पड़ेगी। और Damian Priest को वो कहते हैं चाहे हम कुछ भी बोल लें, तुम हमेशा एक स्ट्रीट ट्रैश ही रहोगे। तो भाई गली का कचरा बेसिकली यहाँ पे बोला Damian Priest को। और उसके बाद बोलते हैं Damian Priest यहाँ पे गुंथर को कि भाई इसी एटीट्यूड की वजह से तुम ये कभी समझ नहीं पाओगे कि ये चैंपियनशिप का मेरे लिए मीनिंग क्या है, because तुम इसी वजह से अपना इंटरकॉन्टिनेंटल टाइटल भी हारे। तुम्हें ये बात पता ही नहीं है कि अपना सब कुछ देना एक फाइट में और लड़ना, फाइटिंग फॉर एवरीथिंग, वो तुम्हें बात समझ ही नहीं आती। और वो कहते हैं you are just a boring privileged scumbag. और ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल face-to-face आ जाते हैं, जो कि बहुत ही हीटेड हो गया था। और इसके बाद Braun Strowman का म्यूजिक बजता है जिनका मैच होने वाला था Damian Priest के साथ। तो भाई कमाल की सेगमेंट थी जिसने हाइप बढ़ा दी। और इस मैच में देखने को मिलता है कि कैसे Braun Strowman को जो है वो रिंग अनाउंसर एरिया में फेंक देते हैं Damian Priest, और वो नी इंजरी अपनी सेल कर रहे थे ड्यूरिंग द मैच, और एक south of heaven choke slam लगा के easily in fact Braun Strowman को यहाँ Damian Priest ने हरा दिया। I don't know Braun Strowman का क्या ग्राफ चल रहा है इस समय WWE में, पर Damian Priest को एक बड़ी विक्ट्री दी गई, वो भी क्लीन मंडे नाइट रॉ में। और मैच के बाद दोबारा गुंथर आते हैं बाहर, अटैक करने की कोशिश करते हैं, इनके बीच में छोटी सी ब्रॉल देखने को मिली, लेकिन गुंथर जो है वो भाग के वहां से निकल जाते हैं। और Damian Priest को जितना स्ट्रॉन्ग आज दिखाया गया मंडे नाइट रॉ पे, बार बार बोलूंगा इसकी बहुत ज्यादा जरूरत थी। इसके बाद बैक स्टेज Chad Gable जाते हैं और अल्फा अकेडमी से बात करते हैं, उनको भी जाके ये बताते हैं सबसे पहले कि bo Dallas अंकल हाउडी हैं। वो कहते हैं भाई ये तो अब सबको पता लग गया, तू क्या बता रहा है। और Chad Gable को कहीं ना कहीं लग रहा था वो उनके बारे में बात कर रहे होंगे और उनकी मदद करेंगे, लेकिन एक्चुअली में अल्फा अकेडमी बात कर रही थी जेवियर वुड्स की, क्योंकि वो हेल्प करना चाहते हैं जेवियर वुड्स की to fight against the final testament, because Kofi Kingston अभी फिलहाल इंजर्ड है। तो Chad Gable गुस्सा होकर यहाँ पे चले जाते हैं और ओटिस से वो पूछते हैं क्या तुम सीरियस हो, क्या तुम मेरी हेल्प नहीं करोगे। ओटिस कहते हैं भाई बिल्कुल सही बात है, हम इस मामले में सीरियस हैं। इसके बाद Shayna Baszler and Zoey Stark का मैच होता है Kayden Carter and Katana Chance से। सिंपल टैग टीम मैच था, हील्स को यहाँ पे विक्ट्री दी गई। और एक बार ये जो नया स्टेबल बनाया जा रहा है Sonya Deville की तरफ से, इसको काफी स्ट्रॉन्ग दिखाया जा रहा है। रिंग में आते हैं Adam Pearce और कॉल आउट करते हैं Drew McIntyre को, और यहाँ पे वो बोलते हैं भाई सीधी सी बात कि ये CM Punk versus Drew McIntyre का मैच जो है वो कुछ स्पेशल होने वाला है। सीएम पंक के मैच चाहता है, लोग डेफिनेटली मैच चाहते हैं। और क्या कमाल की पॉप हुई है जब Adam Pearce ने बात बोली, लेकिन क्या Drew McIntyre भी ये मैच चाहता है? तो Drew McIntyre कहते हैं डेफिनेटली इस मैच से ज्यादा मैं कुछ चाहता भी नहीं हूं इस पॉइंट पे, Adam Pearce इस मैच को तुम ऑफिशियल करा दो। और ऑलमोस्ट एक बेबी फेस की तरह यहाँ पे Drew McIntyre एक्ट कर रहे थे, लोगों से पूछ रहे हैं क्या तुम देखना चाहते हो पंक वर्सेस Drew McIntyre, लोग पागल हो रहे हैं। लेकिन Adam Pearce ने यहाँ पे एक कंडीशन डाल दी और वो कंडीशन ये थी कि दो रेफरीज जिनको अटैक किया था Drew McIntyre ने, उनको वो अपोलोजाइज करें। और Drew McIntyre यहाँ पे पूछते हैं कि मैं इनको क्यों अपोलोजाइज करूं? Adam Pearce कहते हैं भाई तुझे कुछ नहीं करना, बस इनको सॉरी बोल और मैच मैं ऑफिशियल कर दूंगा अभी के अभी समर स्लैम में। Drew McIntyre जाते हैं माइक लेकर रेफरी के पास और फिर मना कर देते हैं अपोलोजाइज करने से, और फिर वो एकदम से ट्विस्ट करते हैं और अपना कैरेक्टर ले आते हैं वापस अपने हील के अंदर, और वो बोलते हैं कि कैसे Adam Pearce ने, इन रेफरीज ने मुझे बार बार स्क्रू करा है। इनफैक्ट Adam Pearce वो बंदा होना चाहिए क्योंकि उसने सीएम पंक के पीछे तो कभी वैसे रेफरी नहीं भेजे जैसे मेरे पीछे भेजे थे, और Adam Pearce वो बंदा है जिसको अपोलोजाइज करना चाहिए अपने घुटनों पर बैठ के मेरे से। और Seth Rollins कौन बंदा है जो बीच में आके सोच रहा है कि वो सब कुछ चेंज कर देगा, वो यहाँ पे कुछ नहीं कर सकता। और Drew McIntyre कहते हैं कि सीएम पंक से मुझे कोई अपॉलोजी नहीं चाहिए, सीएम पंक का मुझे सर चाहिए और अ स्पाइक। और Drew McIntyre यहाँ पे पागल हो गए थे, तो एक ही तरीका था Adam Pearce को कंट्रोल करने का, और वो बोलते हैं Drew भाई देखो मैंने अपनी पूरी कोशिश करी but you are still suspended. और Drew McIntyre की सस्पेंशन अभी लिफ्ट नहीं हुई है, सीएम पंक अभी क्लियर नहीं हुए हैं, और यहाँ पे Drew McIntyre गुस्से में आके दोबारा रेफरीज को धक्का दे देते हैं, और उसके बाद Seth Rollins आते हैं फाइनली यहाँ पे Drew McIntyre को अटैक करते हैं, बचा लेते हैं रेफरीज को, और फिर सिक्योरिटी बाहर खड़ी होती है पर Drew उनको भी धक्का देते हैं और वहां से चले जाते हैं। तो स्टोरी यही है कि ये मैच होगा I think SummerSlam में, Seth Rollins भी कहीं ना कहीं इसके अंदर इन्वॉल्व होंगे। मे बी कि जैसा मैं पहले भी बोल रहा था कि शायद रेफरी वो बन सकते हैं, लेकिन देखना काफी इंटरेस्टिंग रहेगा। इसके बाद ये नई वीएचएस टेप आई मंडे नाइट Raw पे आज, जो कि डिलीवर करी गई थी माइकल कोल को नहीं बल्कि पैट मैकेफी शो के ऊपर। तो पैट मैकेफी शो पे जब ये टेप डिलीवर करी जा रही है तो बार बार दिखाया जा रहा है you lied, you lied. तो क्या वो झूठ है जो पैट मैकेफी ने बोला है वायट से? अभी तक वो स्टोरी क्लियर नहीं हुई है, लेकिन शायद आगे कभी बताई जाएगी। लेकिन आज की इस वीएचएस टेप में एरिक रोवन थे और वो बात कर रहे थे कि किस तरीके से उनकी एक फैमिली थी एक पॉइंट पे, लेकिन फिर पहले उनका एक भाई चला गया, वो थोड़ा उस चीज़ से उभरे तो उनका दूसरा भाई भी चला गया, और एक ऐसा पॉइंट आ गया था जब वो एक कुएं के अंदर गिर गए थे और उनको मन नहीं कर रहा था उस कुएं से बाहर आने का। लेकिन अंकल हाउडी बेसिकली इंटरव्यू ले रहे थे यहाँ पे एरिक रोवन की, वो दिख नहीं रहे थे लेकिन उनकी आवाज़ पीछे से हमें बैकग्राउंड से सुनाई दे रही थी। और वो कहते हैं एरिक रोवन की जब ऐसा चीज़ हुआ तो एरिक रोवन को तो कौन ही मिस करेगा ना, because मैं तो एरिक रोवन हूँ। और वो कहते हैं कि इसी वजह से मैंने हेल्प और ऑफर एक्सेप्ट करा अंकल हाउडी का, और मैं हेल्प करना चाहता हूं उन लोगों की जो मेरे तरीके से मेरे जैसे हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। तो एरिक रोवन जिस तरीके से उन्होंने अपना इमोशन दिखाया शीप के मास्क को देखकर और बाकी सारी चीज़ें मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। ऑब्वियसली एक और सेगमेंट हुई आज Wyatt Sicks की, उसके बारे में हम बात करते हैं। इसके बाद जे ऊसो का मैच हुआ डोमिनिक के साथ, जहां पे Liv Morgan आ जाती है मैच के बीच में और दोबारा डोमिनिक के ऊपर गिर जाती हैं।
I don't know कि क्यों आखिर डोमिनिक जब बाहर होते हैं तो रेफरी काउंट नहीं करता है, but whatever, Rhea Ripley यहाँ पे आती हैं, Liv Morgan भाग जाती हैं और जे उसो को एडवांटेज मिलता है और जे उसो स्पीयर मार के इस मैच को जीत जाते हैं। और उसके बाद कहते हैं कॉल मी का सिंबल देते हैं Rhea Ripley को। Rhea Ripley जबकि थोड़ा बहुत वहां पे थोड़ी सी स्माइल उन्होंने दी, लेकिन right after the match back stage Dominik जाते हैं वापस रिया के पास और रिया कहती हैं डोमिनिक को, देखो भाई मैं किसी की भी नहीं हूं लेकिन तुम मेरे हो। और यहाँ पे वो फूल देती हैं ब्लैक रोज डोमिनिक को और डोमिनिक हंसने लग जाते हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कुछ ऐसा बोला नहीं है कि हम रीयूनाइट हो चुके हैं, गले वले नहीं मिले हैं, लेकिन लगता है कि Rhea Ripley माफ करने के लिए शायद तैयार हो गई हैं डोमिनिक को और रिवेंज लेना चाहती हैं सिर्फ Liv Morgan से। इसके बाद चैड गेबल आते हैं रिंग में और वो यहाँ पे कॉल आउट करते हैं bo Dallas को और कहते हैं कि भाई फिर से सबको बताते हैं कि यही अंकल हाउडी और मैं सब कुछ आज जो है वो सेटल कर दूंगा। और जैसे ही bo Dallas आते हैं अपने नॉर्मल कपड़ों में बाहर, जैसे वो लॉकर रूम में लास्ट वीक बैठे थे, क्रीड ब्रदर्स पीछे से अटैक कर देते हैं bo Dallas को और बुरे तरीके से, जबकि यहाँ पे बो को डिस्ट्रॉय करा गया, वो हंसी जा रहे थे पूरी सेगमेंट में। और इनके अटैक का जब कोई फायदा नहीं हो रहा था तो बेसिकली लाइट्स फाइनली ऑफ होती हैं और Wyatt Sicks आते हैं बाहर, भाग जाते हैं चैड गेबल और क्रीड ब्रदर्स यहाँ से और पोज करते हैं फाइनली bo Dallas अपने नॉर्मल गिमिक में, अंकल हाउडी नहीं, और पीछे सारी Wyatt Sicks की फैमिली है। काफी कूल है शॉट था और क्लियरली आइडिया दे दिया गया है कि चैड गेबल के पास दो बंदे हैं, नई अल्फा अकेडमी वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं और मे बी यही एक टैग टीम मैच में रिजल्ट करेगा। बहुत ही जल्दी एक मेजर पॉडकास्ट आने वाला है Wyatt Sicks के ऊपर, उसके लिए आप स्टे ट्यून्ड रहें। लेकिन इस शो का मेन इवेंट था guys Sami Zayn versus Ilja Dragunov और ये एक डिस्क्वालिफिकेशन में खत्म होता है because Bron Breakker आते हैं। I don't know वो कैसे पहुंच गए वापस अरीना के अंदर, लेकिन स्पीयर मार देते हैं इलिया ड्रैगनॉफ को और फिर मैच जब डीक्यू में खत्म हुआ उसके बाद सैमी को भी स्पीयर मार दिया। तो क्लियरली एक ट्रिपल थ्रेट मैच होने वाला है for the Intercontinental Championship at SummerSlam, जो कि अनबिलीवेबल रेसलिंग मैच हमें देखने को मिलने वाला है। तो गाइस ये था आज का मंडे नाइट Raw का रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो डेफिनेटली मुझे कमेंट्स में बताएं और अपने ओपिनियंस देने बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.